दोस्तों बोलिवुड के दबंग खान यानि सलमान खान को आज कौन नहीं जानता लेकिन आज भी कुछ ऐसी बाते हैं जो दुनिया अच्छे से नहीं जानती जी हाँ हम बात कर रहे हैं सलमान खान और एश्वरया राय की लविश्टोरी के बारे में ये कहानी है दो दिलों की बे इंतहा मौपत की लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप भी सलमान खान को पसंद करते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें एक समय था जब सलमान खान और एश्वरया राय की लविश्टोरी पूरे भारत में लोग जानने लगे थे लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ जब सलमान खान आशीकी की आग में ऐसे जुल्जे की मानो वो खलनायक बन गए बॉलिवूर के दबंग खान सलमान खान पर अकसर दबंगाई दिखाने और मारपीट करने के आरोप लगते रहते हैं सलमान खान के बेहत करीब रह चुकी अभिनेत्रियां भी उन पर इस तरह के आरोप लगा चुकी हैं सलमान खान पर सबसे गंबीर आरोप अगर किसी ने लगाए हैं तो वो और कोई नहीं बलकि एश्वरया राय हैं सलमान और एश्वरया की प्रेम कहानी बॉलिवुड की सबसे दरदनाक प्रेम कहानियों में से एक है लव इस्टोरी से ज़्यादा इनका ब्रेक अप सुर्खियों में रहा एश्वर्या ने सल्मान पर मारपीट करने के आरोप लगाए पर सल्मान ने भी इसका अपने तरीके से जवाब दिया एश्वर्या ने सल्मान पर नशा करने और मारपीट करने के इलजाम लगाए थे लेकिन किसी चैनल को दिये इंटर्व्यू में सलमान ने खुलासा किया था कि एश्वर्या जूट बोल रही है उन्होंने ना तो उन पर और ना ही किसी और पर आज तक हाथ उठाया है जब एक महिला पत्रकार ने सलमान से ये सवाल किया कि क्या आपने कभी किसी औरत पर हाथ नहीं उठाया तो सलमान ने जवाब दिया अगर उस औरत ने ये बात कह दी है तो मैं इस पर कुछ नहीं कहना चाहता सल्मान ने आगे यह भी कहा कि अगर मैं किसी ओरत पर हाथ उठाऊंगा तो क्या वो सर्वाइव कर सकती है ये सब जूट है ये थी सल्मान खान और एश्वरे राई से जुड़ी कुछ इंट्रेस्टिंग बाते तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि सल्मान खान किसी ओरत पर हाथ उठा सकते है या फिर ये सब उन्हें बदनाम करने की शाजिश है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही हमारे चैनल को भी सबस्क्राइब कर दें धन्यवाद